सुप्रभात बच्चों, चलिए आज हम निबंध सीखते हैं। जैसा कि आपको पता है, मैं Seema Singh हर समय आपको एक नया नया निबंध लेकर आती हूँ और जिससे कि आपको निबंध पता चल जाए और उसके बारे में जान सके। तो आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, इनके बारे में बताते हैं। डॉक्टर भीमराव आमम्बेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में मध्य प्रदेश के महू नामक गांव में हुआ था। उनकी जाति महार थी। यही महार जाति दलित मानी जाती थी। उनके पिताजी का नाम सकपाल था। उनकी माताजी का नाम भीमाबाई था। उन्हें बाल काम में अधिक रुचि थी, बाग काम में अधिक रुचि थी। बाग काम का मतलब वो गार्डन, बगीचा, ये सब कामों में उनको पेड़ पौधों में बहुत रुचि था। उनका पुस्तक प्रेम अद्भुत था और वो उनको पुस्तकों से बहुत प्यार था, वो बहुत पढ़ना चाहते थे, जिसके कारण उनके ज्ञान में वृद्धि हुई और वे विद्वान बने। वे बहुत पढ़ना लिखना चाहते थे, इसलिए उनका ज्ञान बहुत ज़्यादा बढ़ गया और वो क्या बन गए, विद्वान बन गए। बड़ौदा के महाराजा सयाजी राव गायकवाड़ ने उन्हें शिष्यवृत्ति देकर उच्च शिक्षा के लिए विदेश भेजा था। शिष्यवृत्ति मतलब स्कॉलरशिप देकर उनको गायकवाड़ जो थे बड़ोदरा के, वो महाराजा, वो उनके उच्च शिक्षा के लिए विदेश भेज दिए थे। न्यूयॉर्क जाकर उन्होंने एमए और पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। स्वदेश वापस लौटने पर महाराजा गायकवाड़ ने उन्हें नौकरी भी दी, पर नि-, नियति उनसे कुछ और ही चाह रही थी। बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना करके उन्होंने समाज सेवा का कार्य किया। बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना उन्होंने किया और फिर वो वहाँ से समाज सेवा करना शुरू कर दिए। वे कहते थे, शिक्षित बनो, संगठित बनो और संघर्ष करो।
शिक्षित बनो, पढ़ो लिखो यानी ज़्यादा पढ़ो लिखो, संगठित बनो, मिलजुल कर रहो और संघर्ष करो, हर समय काम करते रहो। महान बनो, दूसरों की महानता आपकी महानता से मिलने के लिए उठ खड़ी होगी। अन्याय के सामने अपनी आवाज़ बुलंद करना और न्याय पालक ही रहना हम उनके जीवन से सीख सकते हैं। ये सब भीमराव अंबेडकर जी का, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, उनकी ये सब महानता है, यानी कि वो इतने अच्छे थे। अन्याय के सामने वो हमेशा बोलते थे, कभी रुकना नहीं, पीछे नहीं हटना है, आवाज़ हमेशा बुलंद रखना है। अगर कहीं गलत होता है तो आपको अपना आवाज़ बुलंद रखकर आगे बढ़ना है, उस पर काम करना है। और न्याय पर वो विश्वास रखते थे। चौदार ताल का पानी दलितों को मिले, उनके लिए संघर्षपूर्ण सत्याग्रह किया। उन्हें ऊंच नीच के भेदभाव अच्छे नहीं लगते थे। हमारे संविधान रचना की जिम्मेदारी तत्कालीन सरकार ने उन्हें सौंपी। इन्हीं सब महानता को देखकर उन संविधान जो लिखा गया उसकी जिम्मेवारी किसको सौंपा गया? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को सौंपा गया। यह काम उन्होंने बखूबी निभाया, मतलब बहुत अच्छों से, अच्छी तरह से उन्होंने इस काम को किया। स्वतंत्र भारत के संविधान का प्रारूप उन्होंने तैयार किया। उनके जीवन की यह सबसे बड़ी उपलब्धि थी और ये जो काम किए उन्होंने, संविधान का प्रारूप उन्होंने तैयार किया, ये उनके जीवन का सबसे बड़ा उपलब्धि था। 6 दिसंबर 1956 के दिन, 6 दिसंबर यानी 6 दिसंबर 1956 के दिन उनकी मृत्यु हुई। उनकी मृत्यु से सारे भारतवासियों को बहुत दुख हुआ। सभी भारतवासियों ने उन्हें हृदयपूर्वक श्रद्धांजलि दी थी। तो बच्चों, ये था हमारे भीमराव अंबेडकर जी का जीवनी। उन्होंने ही हमारे, हमें संविधान दिया, उनका संविधान प्रारूप उन्होंने ही तैयार किया। तो बच्चों, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। अब मैं इसे क्लोज से दिखा रही हूँ ताकि आप अपने नोटबुक में भी इस निबंध को अच्छी तरह से लिख सकें।
जूम करके देख लेना, आपको अच्छे से ये पूरा निबंध समझ में आ जाएगा। और बहुत बार देखना तो जो समझाए हैं वो भी समझ में आ जाएगा। चलिए मिलते हैं अब दूसरे वीडियो में। धन्यवाद।